तो BGMI unban रिलेटेड काफ़ी सारे हिंट एंड लीक्स निकल के आ रहे हैं, जिसको मैं इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करने वाला हूं। एंड काफ़ी लोगों के मन में अभी काफ़ी सारे कंफ्यूजन है कि अगर मान लो गेम आ जाता है तो क्या कुछ हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। तो इसके बारे में ऑफिशियल एक नोटिस हमें देखने को मिला है, उसके थ्रू हम लोग जानने वाले हैं। एंड पबजी पीसी के अंदर आने वाला है वीकेंडी रिबॉर्न या कह सकते हो वीकेंडी का 2.0 वर्जन। तो आज हम लोग देखने वाले हैं इसका फर्स्ट लुक। तो वीडियो काफ़ी मजेदार होने वाला है, लास्ट तक देखना है। एंड अभी सब वीडियो को लाइक कर सकते हो क्योंकि बाद में आप भूल जाओगे। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर देना। तो सबसे पहले पबजी पीसी के अंदर जो वीकेंडी 2.0 या फिर कह सकते हो वीकेंडी रिबॉर्न का जो न्यू मैप हमें देखने को मिलेगा उसका स्नीक पीक पहले देख लेते हैं, उसके बाद बीजीएमआई रिलेटेड बात करेंगे थोड़ा बहुत। तो पबजी पीसी के साथ साथ पबजी मोबाइल के अंदर जितने भी सारे वर्जन है like BGMI KR version, global version, सभी के अंदर जो मैप्स है वो ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप की मैप्स हमें देखने को मिलता है। एंड जो साइज है वो भी ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप के ही है। पीसी के अंदर भी सिमिलर टाइप के ही मैप्स हमें देखने को मिलते हैं, पर पीसी के अंदर कुछ मैप एक्स्ट्रा भी हमें देखने को मिलता है जो कि मोबाइल वर्जन के अंदर अभी तक नहीं आया है। तो मोबाइल वर्जन के अंदर अभी फिलहाल छह मैप हमें देखने को मिलता है, इरंगेल, मिरामार, सैनॉक, वीकेंडी जो मेन चार मैप है। उसके बाद दो एक्स्ट्रा मैप भी हमें देखने को मिलता है जो कि काफी छोटा मैप है, एक काराकिन है, दूसरा लिविक है। तो लिविक एंड कराकिन सबसे छोटा मैप है गेम के अंदर मोबाइल वर्जन की बात करें, क्योंकि इसका जो साइज है, मैप का साइज है two is to two kilometre के अंदर। एंड उसी तरह अगर बात करें सबसे बड़ा मैप जो कि फिलहाल गेम के अंदर है वो है एरंगेल एंड मिरामार, क्योंकि ये eight is to eight kilometre के ऊपर बेस्ड है। एंड उसके बाद आता है वीकेंडी जो कि six is to six kilometre के ऊपर बेस्ड है। एंड सैनॉक है four is to four kilometre के ऊपर बेस्ड। पर जो वीकेंडी रिबॉर्न होने वाला है पबजी पीसी के अंदर, उसके अंदर वीकेंडी का साइज को और भी ज़्यादा इंक्रीज कर दिया गया है। एंड अभी वीकेंडी लार्ज मैप के अंदर आ चुका है क्योंकि वीकेंडी का भी साइज हो चुका है एट इज टू एट। तो अभी आप सोच रहे हो कि पबजी पीसी के अंदर वीकेंडी रिबॉर्न का जो मैप है वो हमें देखने को मिलेगा तो मोबाइल प्लेयर्स का क्या फायदा रहेगा, क्योंकि मोबाइल के अंदर तो नहीं आने वाला। पर ऐसा नहीं है, क्योंकि मोबाइल के अंदर भी वीकेंडी 2.0 आने का बात हुआ था, पर अभी तक वीकेंडी 2.0 हमें देखने को नहीं मिला है। तो कह सकते हो ये जो वीकेंडी रिबॉर्न है यही हमें डायरेक्टली मोबाइल के अंदर देखने को मिल सकता है। पर फिलहाल क्राफ्टन इसके ऊपर I think ध्यान नहीं दे रहा, क्योंकि पता ही है जो सबसे बड़ा लार्ज मार्केट है गेम का वो इंडिया ही है। एंड इंडिया के अंदर फिलहाल बीजीएमआई बैन चल रहा है, तो बीजीएमआई जब अनबैन होगा उसके बाद ही हमें कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा जितना मुझे लगता है। तो पबजी बैटल ग्राउंड मतलब पबजी पीसी के ऑफिशियल Instagram हैंडल के अंदर ये पोस्ट को किया गया है। एंड बहुत ही बढ़िया तरीके से पोस्ट को किया गया है, नौ छोटे छोटे क्लिप के अंदर पोस्ट किया गया है, जिससे हमें अच्छी तरीके से समझ आ जाए कि मैप किस टाइप का होने वाला है। तो मैप आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का एट इस टू एट का मैप होने वाला है इस बार वीकेंडी रिबॉर्न का। तो सबसे पहला क्लिप के अंदर आप देख सकते हो ग्लेशियर फ्रोजन लेक जो था वो फिर से हमें देखने को मिलेगा वीकेंडी के ऊपर। सेकंड लोकेशन है हमारा यहाँ पर ऑब्जर्वेटरी करके एक न्यू लोकेशन आप कह सकते हो, क्योंकि मुझे ठीक से आइडिया नहीं है कि वीकेंडी के अंदर ये लोकेशन था, जितना मुझे लगता है ये लोकेशन नया ऐड हुआ है इस बार।
साथ ही साथ जो तीसरा लोकेशन एक तरीके से कह सकते हो ये हमारा हॉट ड्रॉप लोकेशन है जो कि है कॉस्मोड्रोम। तो कॉस्मोड्रोम के अंदर देख सकते हो बहुत कुछ चेंजेस हुआ है यहाँ पर। मुझे एक एक कोना याद है कॉस्मोड्रोम का, क्योंकि अभी भी अगर हम कस्टम खेलते हैं तो कॉस्मोड्रोम के अंदर ही उतरते हैं। तो लेफ्ट साइड के अंदर आप देख सकते हो जो रॉकेट वाला एरिया है कॉस्मोड्रोम का, ये पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। एंड मिडिल के पोर्शन के अंदर काफी वेयर हाउस भी ऐड होता हुआ मुझे देखने को मिल रहा है कॉस्मोड्रोम के अंदर। तो एक तरीके से एक नया लोकेशन ही क्रिएट कर दिया गया है कॉस्मोड्रोम को। तो इसके बाद जो चौथा लोकेशन है लंबर यार्ड, तो यहाँ पर देख सकते हो ज्यादा स्नो नहीं है, काफी सारे वेयर हाउस है यहाँ पर, काफी सारे जो वुडन काम होता है वो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। तो इसके बाद जो पांचवा लोकेशन है यह है ट्रेन स्टेशन। तो देख सकते हो एक नया स्टेशन को ही ऐड कर दिया गया ट्रेन स्टेशन करके, तो काफी बढ़िया कह सकते हो मैप को रिबिल्ड किया गया है। तो उसके बाद आप सिक्स लोकेशन देख सकते हो, काफी प्यारा ये भी लोकेशन लग रहा है देखने में। अंदर के साइड हमें चर्च भी देखने को मिल रहा है एंड बहुत ही प्यारा तरीके से डेकोरेट किया गया है। तो इसके बाद सातवां लोकेशन के अंदर आप देख सकते हो ज़्यादातर यहाँ पर हमें स्नो देखने को नहीं मिल रहा है, एक बिना स्नो वाला लोकेशन हमें देखने को मिल रहा है। एंड ऐसा पहले भी वीकेंडी के अंदर हुआ करता था। तो इसके बाद जो आठवां लोकेशन है यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे मैंने बताया केबल कार का आपको एक स्टेशन देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर आप केबल कार से इधर उधर जा सकते हो। तो नाइन्थ एंड आखिरी लोकेशन जो यहाँ पर रिवील किया गया है, तो देख सकते हो पीछे के साइड जो ग्लेशियर है वो देखने को हमें मिल रहा है सी के ऊपर, जो कि काफी बढ़िया लग रहा है देखने में। तो ओवरऑल कह सकते हो जो वीकेंडी रिबॉर्न वाला वर्जन है काफी प्यारा लग रहा है वीकेंडी देखने में। जो लोग वीकेंडी लवर्स हैं उनके लिए काफी बढ़िया होने वाला है। पर फिलहाल ये पबजी पीसी के अंदर आ रहा है, पर कुछ दिनों के अंदर मोबाइल के अंदर भी देखने को मिल जाएगा अगर क्राफ्ट एंड इंटरेस्ट रहा तो। तो अभी बात करते हैं बैटल ग्राउंड्स मोबाइल इंडिया की कि क्या सीन है बीजीएमआई का, क्या स्टेटस है, कब अनबैन हो सकता है। काफी सारे रूमर्स अभी तक आपने देख लिया होगा, तो सब कुछ क्लियर करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं बीजीएमआई के ऑफिशियल नोटिस की, जो कि आपको इन गेम के अंदर देखने को मिला होगा। तो इन गेम के अंदर फिर से टाइप ऑफ मिस्टेक का आ चुका है एक नोटिस। एंड इस बार बीजीएमआई का कहना है कि ये सी थ्री एस सेवन जो अभी आपको शो हो रहा है ये सी थ्री एस सेवन नहीं है, ये सी थ्री एस नाइन है।
है तेरे को पता नहीं है लेकिन तू है।
तो हाँ, बीजीएमआई का कुछ ऐसा ही कहना है कि फिलहाल ये टेक्स्ट एरर है जिसके कारण अभी आपको सी थ्री एस सेवन शो हो रहा है, पर सी थ्री एस नाइन ही कंटिन्यू हो रहा है बीजीएमआई के अंदर अकॉर्डिंग टू बीजीएमआई। तो फिलहाल मार्केट के अंदर काफ़ी सारे रूमर्स फैल चुका है कि बीजीएमआई अगर रीलॉन्च होता है तो न्यू एप्लीकेशन के साथ आएगा, फिर से आपको डेटा ट्रांसफर करना पड़ेगा, सब कुछ चला जाएगा, ऐसा काफ़ी सारे लोग बता रहे हैं। साथ ही साथ आपको जो दूसरा चीज़ बताया जा रहा है कि मैप्स के अंदर आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, पुराने मैप्स लाइक एरंगेल चला जाएगा, न्यू मैप्स आता हुआ देखने को मिलेगा, रिवॉर्ड्स के अंदर चेंजेस देखने को मिलेगा, बीजीएमआई के लिए अलग से रिवॉर्ड डिजाइन किया जाएगा, मतलब नया रॉयल पास आपको देखने को मिलेगा पबजी मोबाइल से अलग। तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला जितना मुझे लगता है। तो अभी तक जो भी सारे सीन हुआ है, अगर अब इसको ध्यान से देखते हो, गवर्नमेंट को in game reward, in game map से कोई भी दिक्कत नहीं है बीजीएमआई पबजी मोबाइल के। मेन जो दिक्कत है वो है डेटा सिक्योरिटी रिलेटेड, कि इंडियंस का जो डेटा है वो बाहर कंट्री के अंदर ना जाए, इंडिया के अंदर ही डेटा रहे, नहीं तो इंडिया के जो फ्रेंडली कंट्री है उनके अंदर ही डेटा रहे। एंड पहली बार जो गेम बैन हुआ था पबजी मोबाइल, वो भी डेटा सिक्योरिटी के चलते ही बैन हुआ था सिक्सटी नाइन ए के तहत। एंड इस बार जो बीजीएमआई ब्लॉक या फिर बैन हुआ है वो भी सिमिलर रीजन के चलते ही बैन हुआ है, क्योंकि बीजीएमआई से डेटा बाहर कंट्री के अंदर ट्रांसफ़र हो रहा था, लाइक चाइना के अंदर ट्रांसफ़र हो रहा था, जो मेन रीज़न है। तो अगर BGMI को इंडिया के अंदर रीलॉन्च करना है अपना गेम, सबसे पहले तो उन्हें प्रूव करना पड़ेगा कि वो लोग कोई भी डेटा बाहर ट्रांसफ़र नहीं कर रहे हैं। एंड इसका सबसे बड़ा एग्जांपल है VLT player. I think आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता होगा VLT player के बारे में। MX player काफ़ी पॉपुलर है, उसी के साथ साथ VLT player भी काफ़ी पॉपुलर है, मेरे फ़ोन के अंदर भी इंस्टॉल है। पर कुछ दिन पहले इसको बैन कर दिया गया था इंडिया के अंदर 69A के तहत, जिसके तहत BGMI and free fire दोनों गेम को ही बैन किया गया है। और अभी रिसेंटली इसको अनबैन भी कर दिया गया है क्योंकि इन्होंने प्रूफ कर दिया कि VLT player से जो इंडियंस का डाटा है वो कहीं पर भी बाहर ट्रांसफर नहीं हो रहा है। उन्होंने इसको प्रूफ कर दिया, जिसके चलते इसको फिर से इंडिया के अंदर अनबैन कर दिया गया है। एंड अगर आप प्ले स्टोर के अंदर अभी जाकर सर्च करोगे VLT player, आपको देखने को मिल जाएगा। ये एक वीडियो प्लेयर है जिसके कारण कह सकते हो बहुत ही जल्दी इसको अनबैन मिल गया एंड ये लोग बहुत जल्दी अपने आप को प्रूव कर दिए। पर BGMI के हिसाब से ऐसा नहीं पॉसिबल है क्योंकि ये एक गेम है, सर्वर्स बेस्ड गेम है, ऑनलाइन गेम है, तो इसको प्रूव करने में थोड़ा टाइम लगेगा। एंड जितना मुझे लगता है अभी भी दो तीन महीने का टाइम लगने वाला है आराम से, तो थोड़ा अभी और पेशेंस आपको रखने पड़ेंगे। अगर आपने चार महीना वेट कर लिया तो थोड़ा और आपको वेट करना पड़ेगा। एंड पहले जो भी सारे लीक्स मैंने आपको बताए थे BGMI unban रिलेटेड, काफ़ी सारे जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन के लीडर्स हैं उनका भी कहना था कि गेम आपको देखने को मिल जाएगा जनवरी के एंड में एंड फरवरी के स्टार्टिंग में। तो देखना है क्या होता है, फिंगर क्रॉस। बाकी आपको क्या लगता है VLT player की तरह ही BGMI and free fire दोनों गेम क्या इंडिया के अंदर वापस आने वाला है? कमेंट के अंदर जरूर बताना। एंड इसी के साथ अक्षय कुमार के साथ हमें कुछ पोस्ट देखने को मिला है Dynamo, Mortal, Scout and Payal gaming का, जिसको देख के लोगों का ये कहना है कि ये BGMI का ट्रेलर शूटिंग का है, क्योंकि आपको पता होगा जब BGMI रिलॉन्च हुआ था इंडिया के अंदर पबजी बैन होने के बाद, तब अरशद वारसी के साथ हमें देखने को मिला था ट्रेलर शूट। हो सकता है कि BGMI का ये ट्रेलर शूट अक्षय कुमार के साथ, पर 50-50 चांसेस है, जितना मुझे लगता है कि 50-50 चांस है कि हो भी सकते हैं या फिर नहीं भी हो सकता है, क्योंकि अभी ये लोग सिर्फ नॉर्मल BGMI के कंटेंट क्रिएटर्स नहीं है, अदर्स गेम भी ये लोग खेलते हैं, अदर दूसरा किसी शूटिंग का भी हो सकता है। तो आपको क्या लगता है नीचे कमेंट के अंदर जरूर बताना। तो फिलहाल यही कुछ न्यूज़ था मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगा है जरूर से आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। एंड अगर आप वाईफाई का यूज़ करते हो तो अभी फिलहाल लेफ्ट साइड के अंदर जो वीडियो आ रहा है उसको आप जाके ज़रूर से चेक करना, क्योंकि आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होने वाला है।